आज इस वीडियो में हम सुनेंगे मागमास महात्तम का दस्वाध्याए यम्दूत कहने लगे कि हेवेश ये एक बार भी गंगाजी में स्नान कने से मनुष्य सब पापों से छोटकर अत्यन्त शुद्ध हो जाता है जो मनुष्य गंगाजी को दोसरे तिर्थो के समान समस्ता है वो अवश्य नर्क में जाता है भगवान के चर्णों से उत्पन हुई गंगाजी के पवित्र जल को श्रीशिव जी अपने मस्तक में धारन करते हैं वह ब्रह्मा जो संदे रहीत प्रकृती से अलग और निर्गुन है ब्रह्माण में उसकी समानता किस्से हो सकती है गंगाजी का नाम हजारो योजन दू से ही लेने वाला नर्क में नहीं जाता इसलिए मनुष्य को अवश्य में गंगाजी में स्नान करना चाहिए है वेश्य जो ब्रह्मन दान लेने का अधिकारी होकर भी दान नहीं लेता वा अकाश के नक्षत्रों में चंडरमा के सामान है जो कीचर से गोव को निकालता है, जो रूगी की रक्षा करता है प्राणायम करने वाले मनुष्य सदे उत्तमगती को प्रापत होते हैं प्राता समय स्नान के पश्याट जो सोला प्राणायाम करते हैं वह घोर पापों से बच जाते हैं जो पराय इस्त्री को माता समान मानते हैं वह यम की आतना को नहीं भोगते जो मन से भी कभी परिस्त्री का चिंतन नहीं करता वह दोनों लोकों को अपने अधिन करता है जो परा ब्रह्म लोग को प्राप्त होते हैं शील की रक्षा करने वाली इस्त्री धन्य है शील भंग करने वाली इस्त्री यमलोग जाती है जो वेदों और शास्त्रों को पढ़ते हैं या पुरान और सहीता पढ़ते हैं और सुनते हैं तथा जो इस्मृति का व्याखान और धर्म शा पस्त्र का ग्यान देते हैं वे देवताओं से भी पूजित होते हैं यमदूत ने कहा कि वैश्य श्रेष्ट यमराज ने हमको वही आक्या ले रखी है कि तुम किसी वैश्णों को मेरे पास मत लाओ है वैश्य पापी लोगों को इस संसारूपी नर्कों को पार करने के लिए भगवान की भक्ती के सिवाए दूसरा कोई उपाए नहीं भगवान की भक्ती ना करने वाले मनुष्य को चांडाल के समान समझना चाहिए भगवान के भक्त अपने माता पिता दोनों के कुलों को तार देते हैं और उनको नर्क में नहीं रहने देते जो मनुष्य वैश्ण का जाप करता हुआ और जो मनुष्य मृत्य को प्राप्त होता है वह परमधाम को प्राप्त होता है इसमें कोई संदे नहीं जो ओम नमो भगवति वासुदेवा है मनमो नारायन इस द्वादक्षराय मंत्र का ओम अस्टाक्षर मंत्र का जाप करता है उसके ब्रह्मा इत्याद बड़े पाप नश्ट हो जाते हैं इस प्रकार मागमास महत्तम का दस्वा अध्याय संपूर्ण हुआ तो आपको वीडियो कैसा लगा अच्छा लगा हो तो लाइक करें फ्रेंड्स और फैमली में शेयर करें मेरे चैनल पर आप नहीं है और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइ अधिरादी